नमस्कार बैसाब क्या नाम सर्प्राइब राम जी और कहां क्यों सब बाटाडू यह जालोर इसके बलोतर के पास भी हो यहां से कितना दूर है क्या हो गया बच्ची के अच्छानक यह पेर तूट गया यह बच्ची जंगल में बैसे गों रही थी एकम इंक मांक साथ में तार क्या है फ्यक्चर होगा तूट किते दिन गया बच्ची है यह 20 दिन गी इस इसका इस आपके तो लाकों का यह नुक्सान हो गया आपके अ तो कोई बात नहीं बाट इप अब कर दियार हो जाएगे खाल मुझाट्रागी बच्छी्य साथ में बुरा बुरा क्यूं करेगा बगवान एक दम से पेर फसगीया हो के तार एंद में अच्छा गर पर गोरा गोडी कित्ते हैं और तीन वाड़ा गोडी कब से रक रहे हो गड अच्छ सिंधी की चाल तेज अच्छी है अभी तो इदर विभाल तरह मेरे में ज्यादा सिंधी आया है को इन में भी इसके लाइन वाई होती है कि अगर बाल बाहुरी भी वतीन में अच्छा पर इस लिए सब को देख के लेना पड़ता है अच्छा इसकी मदर की का है होगी इसकी मा की क्या है होगी उचाई आई वासटत अच्छा और इसके फादर की बाप की इसके रहे था इसके से करो इंग राई थी इस बीच दिन कि बच्ची है लोग फेल खेल दे खेल लुक्ष्ण तो घर पित अगे जंगल में हो गाई है गर में अजनार स्था अनार बगीशा था अच्छा वहां पर उनके साथ खेल रही थी चल रही थे लिए अच्छा आज वह कब हो आए इसके पहले बाद में पट्टा कराएं इसके अब वह सारे डोक्टरी यहां पे मेले में है तो इसलिए यहां पर करें अभी किते दन का प्लास्टर किया इसके 25 दिन में ठीक हो जाए पच्छीज दिन बाद खुलेगा यह प्लास्टर जब तक ऐसा ही रहेगा न यह चुलबली बहुत ज्यादा बहुत उठपटां कर रही है हां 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 माघर पे ने इसलिए दिक्कत आ रही है इसके मागी यहर कर रही है चोटी सी बच्ची के नुक्स को तकलीव हो गई अच क्या नाम बता है अपना आपका हेमा राम जी कि देखें दोस्तों यह बनुतरा मेले माईए 20 दिन की बच्ची जिसका पेर फेक्टर हो गया खेलते घर पे खेलते खेलते है इतार में फच जाने से देखिए इसनी सावदर रखना बहुत जरूरी है अचाने की बीज़ दन की बच्ची के पेर फेक्टर बढ़ने से बच्ची बहुत परिशान हो रही है और बच्ची में जोवसी बहुत ज्यादा है कि शिंदी ने सलगी है जसके बारी है से बारी कि बार्टी बारी कोगी है